Hello guys, good morning to all of you. Welcome to Learn with Laxmi Sharma. आज है 23 April 2022 और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में 22 और 23 अप्रैल दोनों के ही करंट अफेयर्स होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, recently who has taken oath as Delhi's new state election commissioner? हाल ही में किसने दिल्ली के नए राज्य चुनाव आयुक्त के रूप में शपथ ली है? आपके ऑप्शंस हैं समीरन गुप्ता, विजय कुमार देव, माधवी पुरी या अभिषेक सिंह। इसका आंसर है ऑप्शन बी विजय कुमार देव। ये है विजय कुमार देव और इन्होंने हाल ही में दिल्ली के नए इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर शपथ ली है। इन्होंने एस के श्रीवास्तव को रिप्लेस किया है और इनका टर्म छह साल के लिए होगा। इनके अपॉइंटमेंट की अनाउंसमेंट दिल्ली के गवर्नर अनिल बैजल ने की है। हमारा अगला क्वेश्चन है, where is India's first pure green hydrogen plant commissioned? आपके ऑप्शंस हैं कर्नाटका, दिल्ली, असम या लद्दाख। इसका आंसर है ऑप्शन सी असम। असम में इसे स्थापित किया गया है। ये इंडिया की पहली 99.99% प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है जिसे ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा असम के जोरहाट पंप स्टेशन में स्थापित किया गया है और ये प्लांट पर डे 10 केजी हाइड्रोजन प्रोड्यूस कर सकता है। इस प्लांट में 500 किलोवाट की सोलर प्लांट लगाई गई है जिससे बिजली उत्पन्न होगी और इस बिजली से ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी। और ये सारा प्रोसीजर एक नए टेक्नोलॉजी के थ्रू किया जाएगा जिसका नाम है एनियन एक्सचेंज मेम्ब्रेन्स। इंडिया में इस टेक्नोलॉजी का यूज़ फर्स्ट टाइम किया जा रहा है। अब इसे असम में प्लांट किया जा रहा है तो असम की कैपिटल है दिसपुर, इसके चीफ मिनिस्टर है हेमंता बिस्वा शर्मा और इसके गवर्नर है जगदीश मुखी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, when is world creativity and innovation day observed every year? विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं 21 अप्रैल, 18 अप्रैल, 15 अप्रैल या 19 अप्रैल। इसका आंसर है ऑप्शन ए 21 अप्रैल। हर साल 21 अप्रैल को world creativity and innovation day celebrate किया जाता है। इस डे की एम है to raise awareness about the importance of creativity and innovation and encourage creative multidisciplinary thinking at the individual and group level. इसके अलावा world creativity and innovation week भी सेलिब्रेट किया जा रहा है जिसे 15 से 21 अप्रैल तक सेलिब्रेट किया गया। और फर्स्ट टाइम इस डे को कनाडा के टोरंटो में 25 मई 2001 को सेलिब्रेट किया गया था। इस बार इस डे की थीम है कोलैबोरेशन। हमारा अगला क्वेश्चन है, which West Indies player has recently announced retirement from international cricket? West Indies के किस खिलाड़ी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? आपके ऑप्शंस हैं Chris Gayle, Kieron Pollard, Jason Holder या निकोलस पूरन। इसका आंसर है किरण पोलार्ड। किरण पोलार्ड ने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है और ये अब तक 123 वनडे इंटरनेशनल मैच खेल चुके हैं। इन्होंने 2007 के वर्ल्ड कप में अपना डेब्यू किया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the principal scientific adviser to the government of India? Bharat सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं एल वी वैद्यनाथन, अपराजिता शर्मा, अजय कुमार सूद, यशस्वी सिन्हा। इसका आंसर है ऑप्शन सी अजय कुमार सूद। ये है अजय कुमार सूद और इन्हें इस पोस्ट के लिए अपॉइंट किया गया है। इनका टर्म तीन साल के लिए होगा। इन्होंने बायोलॉजिस्ट के विजय राघवन को रिप्लेस किया है और इनका टर्म तीन साल के लिए होगा। इससे पहले ये बैंगलोर के एक इंस्टीट्यूट में फिजिक्स के प्रोफेसर थे और इंडिया के first principal scientific adviser APJ Abdul Kalam थे, जिन्होंने 1999 से 2001 इस पोस्ट पर थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, the eighth edition of the national level pollution response exercise Nat Polerex 8 was conducted by the Indian Coast Guard in which state? आपके ऑप्शंस हैं गोवा, उड़ीसा, गुजरात या महाराष्ट्र। इसका आंसर है ऑप्शन ए गोवा। गोवा में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया था। ये एक्सरसाइज गोवा के मार्मुगांव हार्बर में आयोजित किया गया था। गोवा इसकी कैपिटल है पणजी, इसके चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत और इसके गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which country's central bank recently included a new payment system named Hello in the National Register of Credit Institution? आपके ऑप्शंस हैं फ्रांस, स्पेन, जर्मनी या रसिया। इसका आंसर है ऑप्शन डी रसिया। रसिया में इस पेमेंट सर्विस जिसका नाम हेलो है लॉन्च किया गया है। हेलो एक पेमेंट सर्विस सिस्टम है जिसके द्वारा money transfer transaction facility provide की जाती है। इस सिस्टम को हेलो एलएलसी द्वारा ऑपरेट किया जाता है और इसे 15 अप्रैल 2022 को लॉन्च किया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, Recently Patrick Achi was reappointed as the prime minister of which country? हाल ही में पैट्रिक अची को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं घाना, माली, आइवरी कोस्ट या म्यांमार। इसका आंसर है ऑप्शन सी आइवरी कोस्ट। इन्हें आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। आइवरी कोस्ट इसकी कैपिटल है यामोसुक्रो और इसकी करेंसी है West African CFA franc. Our next question is, Recently, Karnataka Chief Minister has announced that the under construction Shivamogga Airport will be named after former Chief Minister Dash. Shivamogga हवाई अड्डे का नाम बदलकर कर्नाटक के किस पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर इसका नाम रखा जाएगा? आपके ऑप्शंस हैं एम वीरप्पा मोइली, H D Deve Gowda, B S Yediyurappa या एच डी कुमार स्वामी। इसका आंसर है option C B S Yediyurappa. ये है बी एस येदियुरप्पा और इन्हीं के नाम पर शिवामोगा एयरपोर्ट का नाम रखा जाएगा। ये एयरपोर्ट इंटरनेशनल फैसिलिटीज से लैस होंगी और इसे दिसंबर 2022 में इनॉग्रेट किया जाएगा और ये प्रोजेक्ट उड़ान प्रोग्राम के अंतर्गत आता है। शिवामोगा एयरपोर्ट कर्नाटका की सेकेंड लॉन्गेस्ट रनवे होगी और कर्नाटका की फर्स्ट लॉन्गेस्ट रनवे है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कर्नाटका इसकी कैपिटल है बेंगलुरु, इसके चीफ मिनिस्टर है बसवराज बोम्मई और इसके गवर्नर है थावरचंद गहलोत। चलिए गाइज आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, name the sixth and last Scorpene submarine of project 75 that was recently launched in Mumbai. Project 75 की छठी और आखिरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी का नाम बताइए जिसे हाल ही में मुंबई में लॉन्च किया गया था। आपके ऑप्शंस हैं I N S Karanj, I N S Vagsheer, I N S Vela या आई एन एस कलवरी। इसका आंसर है ऑप्शन बी I N S Vagsheer. ये है आई एन एस वागशीर और इसे मुंबई के Kanhoji Aigre wet basin of Mazagon Dock Limited में स्थापित किया गया है। I N S Vagsheer Mazagon Dock Limited के द्वारा कंस्ट्रक्ट की गई है और इसका नाम इंडियन ओशन की एक deadly deep sea predator sandfish के नाम पर रखा गया है। प्रीडेटर परभक्षी को कहते हैं जो दूसरे जानवरों को मारकर खाती है। I N S Vagsheer Scorpene class submarine की लास्ट पनडुब्बी थी। इसके अलावा और पांच पनडुब्बी हैं जिनमें से पहला पनडुब्बी है I N S Kalvari. इसे 14 दिसंबर 2017 को कमीशन किया गया था। दूसरी पनडुब्बी है I N S Khanderi. इसे सितंबर 2019 में कमीशन किया गया था। तीसरी पनडुब्बी है I N S Karanj. इसे मार्च 2021 में स्थापित किया गया था। चौथी पनडुब्बी है I N S वेला। इसे नवंबर 2021 में स्थापित किया गया था। और पांचवी पनडुब्बी है I N S वजीर। इसे नवंबर 2020 में लॉन्च किया गया था और इस पनडुब्बी का अभी ट्रायल चल रहा है। और छठी और आखिरी पनडुब्बी है I N S Vagsheer, जिसे मुंबई में कमीशन किया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, When will the fourth edition of the International Conference and Trade Fair on Wind Energy be organized in New Delhi? पवन ऊर्जा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और व्यापार मेला का चौथा संस्करण नई दिल्ली में कब आयोजित किया जाएगा? आपके ऑप्शंस हैं 25 से 27 अप्रैल, 23 से 29 अप्रैल, 27 से 29 अप्रैल या ऑप्शन डी 28 से 30 अप्रैल। इसका आंसर है ऑप्शन सी 27 से 29 अप्रैल। ये कॉन्फ्रेंस तीन दिन के लिए होगा और ये नई दिल्ली के प्रगति मैदान में ऑर्गेनाइज किया जाएगा और ये कॉन्फ्रेंस क्लीन एनर्जी के फुलफिलमेंट को लेकर होगी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Recently, which ministry has signed two MOUs with the Ministry of Ayush for medical services? हाल ही में किस मंत्रालय ने आयुष मंत्रालय के साथ चिकित्सा सेवाओं के लिए दो समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके ऑप्शंस हैं Ministry of Aviation, Ministry of Agriculture, Ministry of Education या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस।
इसका आंसर है option D ministry of defence. Ministry of defence ने अभी हाल ही में आयुष मिनिस्ट्री के साथ मिलकर दो समझौते पर हस्ताक्षर किया है। इन दो एग्रीमेंट्स में से पहला एग्रीमेंट है आयुर्वेद सेंटर को स्टार्ट करना, जिसे सैंतीस कैंटोनमेंट हॉस्पिटल में स्टार्ट किया जाएगा। कैंटोनमेंट हॉस्पिटल टेम्पररी हॉस्पिटल को कहते हैं, जैसे आर्मी ट्रूप्स के लिए कहीं भी टेम्पररी हॉस्पिटल बनाकर ट्रीटमेंट किया जा सकता है। और दूसरा एग्रीमेंट है बारह मिलिट्री हॉस्पिटल्स में आयुर्वेद सेंटर को स्टार्ट करना, और ये आयुर्वेदा सेंटर आर्म फोर्सेस के लिए होंगी, जिन्हें मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। और ये agreement global AYUSH investment and innovation summit के दौरान किया गया था, जिसे गुजरात में आयोजित किया गया था। आयुष इसकी फुल फॉर्म है Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. इसे 9 नवंबर 2014 में स्टैब्लिश किया गया था और इसके यूनियन मिनिस्टर है सर्बानंद सोनोवाल और हमारी यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर है नरेंद्र सिंह तोमर। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who became the first United Kingdom PM to visit Sabarmati Ashram? Sabarmati Ashram का दौरा करने वाले पहले यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री कौन बने? आपके ऑप्शंस हैं Boris Johnson, Theresa May, David Cameron या टोनी ब्लेयर। इसका आंसर है बोरिस जॉनसन। साबरमती आश्रम गुजरात में है, जहां गांधी जी ने भारत की आज़ादी के लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी थी। गुजरात इसकी कैपिटल है गांधीनगर, इसके चीफ मिनिस्टर है भूपेंद्र भाई पटेल और इसके गवर्नर है Acharya Devvrat. Next question is, who inaugurated Def Connect 2.0 on Friday? आपके ऑप्शंस हैं एम एम नरवणे, मनोज पांडे, राजनाथ सिंह या अमित शाह। इसका आंसर है option C Rajnath Singh. Def Connect 2.0 programme innovation for defence excellence defence innovation organisation के द्वारा ऑर्गेनाइज की गई थी और इसे नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित किया गया था। ये प्रोग्राम इनोवेटर्स के लिए थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which of the following districts has received PM's award for excellence in public administration in Khelo India? निम्नलिखित में से किस जिले को खेलो इंडिया में लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है? आपके ऑप्शंस हैं चुरू, बिसनपुर, ओडिशा या बोथ ए एंड बी। इसका आंसर है option D both A and B. Churu और बिसनपुर दोनों जिलों को ये अवार्ड दिया गया है। चुरू ये राजस्थान की एक डिस्ट्रिक्ट है और बिसनपुर ये मणिपुर की एक डिस्ट्रिक्ट है। इन दो जिलों के ये अवार्ड खेलो इंडिया स्कीम के द्वारा स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए दिया गया है। इस अवार्ड में एक ट्रॉफी दी जाती है, एक स्क्रॉल दी जाती है और 20 लाख का इंसेंटिव दिया जाता है। स्क्रॉल एक सर्टिफिकेट की तरह होती है जिसमें विनर्स के अचीवमेंट के बारे में लिखा हुआ होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, National Thermal Power Corporation has collaborated with dash Jal Board to convert waste into energy. आपके ऑप्शंस हैं मुंबई, गुरुग्राम, भोपाल या दिल्ली। इसका आंसर है ऑप्शन डी दिल्ली। हाल ही में एनटीपीसी ने कचरे को ऊर्जा में बदलने के लिए दिल्ली जल बोर्ड के साथ सहयोग किया है।
और इस प्रोसीजर में फैक्ट्रीज के वेस्ट से एनर्जी बनाई जाएगी, जिसके लिए एनटीपीसी ने दिल्ली जल बोर्ड के साथ पार्टनरशिप किया है। एनटीपीसी इसे 7 नवंबर 1975 को फाउंड किया गया था और इस प्रोसीजर में फैक्ट्रीज के वेस्ट को एनर्जी में कन्वर्ट किया जाएगा और इसके लिए एनटीपीसी ने दिल्ली जल बोर्ड के साथ कोलैबोरेट किया है। एनटीपीसी इसे 7 नवंबर 1975 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके सीईओ हैं गुरदीप सिंह। हमारा अगला क्वेश्चन है, Fincluvation initiative has been launched by which payment bank? आपके ऑप्शंस हैं Airtel payment bank, Jio payment bank, India post payment bank या फिनो पेमेंट बैंक। इसका आंसर है option C, India post payment bank. Fincluvation एक जॉइंट इनिशिएटिव है जिसके द्वारा फिनटेक स्टार्टअप कम्युनिटी के साथ मिलकर फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए इनोवेट सॉल्यूशन क्रिएट की जाएगी और ये इनिशिएटिव इन स्टार्टअप्स को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ काम करने के लिए अलाउ करेगा, जिससे ये इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक इसे 1 सितंबर 2018 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके सीईओ है जे वेंकट रामू। इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है India post. Our next question is, when was World Earth Day 2022 observed across the globe? आपके ऑप्शंस हैं 22nd April, 28th April, 19th April या 21st April. इसका आंसर है ऑप्शन ए 22nd April. हर साल 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। इस डे को इंटरनेशनल मदर अर्थ डे भी कहा जाता है और यह हर साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इस बार इस डे की 52nd एनिवर्सरी थी और फर्स्ट टाइम इसे 1970 को सेलिब्रेट किया गया था। इस डे की एम है to spread awareness for earth wellbeing and to encourage people to support environmental protection. और 2009 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा अर्थ डे का नाम बदलकर इंटरनेशनल मदर अर्थ डे रख दिया गया। इस बार इस डे की थीम है to invest in our planet. हमारा अगला क्वेश्चन है, Which Indian cricketers have been named among 5 players in Wisden Cricketers of the Year in the 2022 edition of Almanack? आपके ऑप्शंस हैं Rohit Sharma and Jasprit Bumrah, Rishabh Pant and M S Dhoni, Mohammed Shami and Hardik Pandya या option D Rohit Sharma and Virat Kohli. इसका आंसर है option A Rohit Sharma and Jasprit Bumrah. Rohit Sharma और जसप्रीत बुमराह के अलावा 3 और क्रिकेटर्स को इस अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। ये क्रिकेटर्स हैं न्यूजीलैंड के batter Devon Conway, England pacer Ollie Robinson और South African women star Dane van Niekerk. इन विनर्स के अलावा कुछ और विनर्स हैं जिन्हें डिफरेंट कैटेगरी में अवार्ड दिया गया है, जिनमें से leading cricketer in the world England के जो रूट को दिया गया है और विमेंस कैटेगरी में यह अवार्ड लाइजिल ली को दिया गया है, जो साउथ अफ्रीका की बैटर है। इसके अलावा leading T twenty cricketer in the world का अवार्ड पाकिस्तान के विकेट कीपर मोहम्मद रिजवान को दिया गया है। Wisden cricketer in the world award एक एनुअल क्रिकेट अवार्ड है जो विजडन क्रिकेटर्स अल्मानक के द्वारा सेलेक्ट किया जाता है और इसे 2004 में स्टैब्लिश किया गया था। इस अवार्ड को बेस्ट क्रिकेटर्स को उनके बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए दिया जाता है।
हमारा अगला क्वेश्चन है, Formula One driver Carlos Sainz Jr has extended his contract with Ferrari by dash years. Formula One driver Carlos Sainz junior ने फेरारी के साथ अपने अनुबंध को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया है? आपके ऑप्शंस हैं 5 इयर्स, 1 ईयर, 2 इयर्स या 3 इयर्स। इसका आंसर है option C 2 years. Carlos Sainz Spain के फार्मूला वन ड्राइवर हैं जिन्होंने फेरारी के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट 2024 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया है। इन्होंने फेरारी के साथ कॉन्ट्रैक्ट 2021 में स्टार्ट किया था। इससे पहले ये 2 सीजन के लिए एमसी लारेन के साथ कॉन्ट्रैक्ट में थे। इन्होंने अपना फार्मूला वन डेब्यू टोरो रोसो के साथ 2015 में स्टार्ट किया था और ये अब तक 143 ग्रैंड प्रिक्स में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, जिनमें से इन्होंने 8 टाइटल्स जीता है। सो गाइज, ये थे 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पिछले वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था, which team has won the 12 senior men's national hockey championship. इसका आंसर था ऑप्शन सी हरियाणा। अगले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। So the question is, which state और UT has launched education song इरादा कर लिया है हमने। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने शिक्षा गीत इरादा कर लिया है हमने लॉन्च किया है? आपके ऑप्शंस हैं कर्नाटका, दिल्ली, महाराष्ट्र या लद्दाख। सो गाइज, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं कल के वीकली करंट अफेयर्स क्विज में। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए एंड हैव अ गुड डे। और कल के क्विज के लिए तैयार रहिएगा। Thanks for watching and please don't forget to subscribe the channel. Thank you so much guys. Bye bye.